नमस्कार, कैसे हैं आप? देश में पहली बार हुआ कि बल्क में दिल्ली, मुंबई समेत कई शहरों में पत्रकारों के घर छापेमारी हुई और ये छापेमारी NewsClick वेबसाइट के नाम पर हुई कि उनको चीनी फंडिंग हो रही है। ये बात सबसे पहले देश के सामने तब आई खुल करके जब लोकसभा में bjp के सांसद निशिकांत दुबे ने अभिसार शर्मा का नाम लेकर के NewsClick पर गंभीर आरोप लगाए। आगे चलकर देश के सूचना एवं प्रसारण मंत्री ने भी वही बात दोहरा दी तो कोहराम मच गया। लगा मामला शांत हो जाएगा, लेकिन जिस ढंग से दिल्ली पुलिस ने एकाएक सुबह होते ही 40 से ज्यादा पत्रकारों के यहां छापेमारी की, सीताराम येचुरी जैसे वामपंथी नेता, तिस्ता सीतलवाड़ जैसे सो कॉल्ड सामाजिक कार्यकर्ताओं के, तो फिर एक वर्ग विशेष पर कोहराम मच गया और ये आवाज उठने लगा कि ये पत्रकारिता पर हमला है। हमारे साथ हैं वरिष्ठ पत्रकार राम कौशिक जी। राम जी नमस्कार।
नमस्कार नमस्कार।
राम जी, बात दोहराने की जरूरत नहीं है, लेकिन जो कुछ भी हो रहा है, क्या आपको लग रहा है कि ये पत्रकारिता पे हमला है? क्योंकि एक वर्ग जो है पूरी तरह से बवाल काट रहा है, प्रेस क्लब ऑफ इंडिया सामने आ गया है, एडिटर गिल्ड्स है, और एक वर्ग जो नामचीन पत्रकार अपने आप को कहते थे, जिससे अपनी भाषा में लगातार मैं खलिहर खैराती कहता हूं, वो इसे पत्रकारिता पर हमला कह रहे हैं। आपको क्या लगता है कि ये पत्रकारिता पर हमला है?
मनीष जी, पहले तो मुझे आपके इसी सेंटर से आपत्ति है कि आप पत्रकारिता, आपने पहले शुरुआत ही जब अपनी शो की की कि 40 पत्रकारों पर रेड की गई NewsClick website, MEDIA website. Manish ji, मुझे घोर आपत्ति है इससे। आप कैसे उनको पत्रकार कह सकते हैं? भले आप गलती से भी पत्रकार नहीं कह सकते उनको, वो पत्रकार नहीं है।
नहीं, मगर परसेप्शन तो उन्हीं लोगों को पत्रकार मान रहा राम जी हमें, और आपको तो मानता नहीं है लोग।
अगर परसेप्शन, अगर परसेप्शन से चलता तो आज मैं और आप बैठ के यहाँ पर इस मुद्दे पर विमर्श नहीं कर रहे होते, चर्चा नहीं कर रहे होते, क्योंकि वो परसेप्शन का ज़माना मनीष जी गया। जिस परसेप्शन पे ये हार्ड कोर लेफ्टिस्ट, ये ऑक्सफोर्ड वाले, ये हार्वर्ड वाले लोगों ने जो पत्रकारिता पे, दिल्ली की पत्रकारिता पे, ख़ास तौर पर दिल्ली, मुंबई और कोलकाता की पत्रकारिता पे जिन लोगों ने कब्जा किया हुआ था, और जो सुबह से शाम तक खटने वाला, ढूंढ ढूंढ के, खोज खोज के, गांव-गांव जाके खबर लाने वाला, पैदल, साइकिल, बाइक पर अपने बच्चों की फीस ना दे पाने वाला, अपनी बीवी, अपनी पत्नी के द्वारा मंगाई गई घर गृहस्थी के सामान को तक का जुगाड़ ना करने वाला व्यक्ति वो पत्रकार था। उस पत्रकार को घुट घुट करके मारा है इन लोगों ने। इन लोगों ने जो सीईओ का लाइफस्टाइल जीते हैं, जो कॉर्पोरेट लाइफस्टाइल जीते हैं, जो जो पाँच करोड़ से पचास करोड़ के मकानों में रहते हैं। मनीष जी, उन लोगों ने इस पत्रकारिता का सत्यानाश किया और वक्त अब आ चुका है, और वक्त आज नहीं आया है, ये वक्त कई सालों पहले आ गया है कि उनको अपनी की की सजा भुगतनी है। ये टाई लगाने वाले, ये एक दिन में चार बार मेक, चार बार नए नए तरीके के का वार्डरोब के साथ चलने वाले, जिनके साथ पांच लोगों की टीम चलने वाले, कहीं उनके जैसे बॉलीवुड और हॉलीवुड के कलाकारों के जैसे कहीं उनके एक उनके बार बार टचअप करने के उनके चेहरे पे, ऐसे लोगों को तो मैं मनीष जी ना मैंने कभी पत्रकार माना। हाँ कि मैं भी टीवी इंडस्ट्री में रहा हूँ, आप भी टीवी इंडस्ट्री में रहे हैं, और हम भी रिपोर्टर से ये चेहरा जो आप देख रहे हैं आज भी इस पर काले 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 स्पॉट पड़े हुए हैं, ये आज भी चेहरा जला हुआ है, उससे जला है मनीष जी। दस दस घंटे चालीस और पैंतालीस और अड़तालीस डिग्री के टेम्परेचर में हमने काम किया है, आज तक इसका कोई इलाज नहीं हो पाया मनीष जी। ये नेचुरल नहीं है, ये पत्रकारिता की देन है। ये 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 जो ये या ये जो आपको ये जो पूरा चेहरा काला दिखाई दे रहा है ये।
मैं व्यूअर्स को बता दूं, राम कौशिक जी मेरे बहुत पुराने मित्र हैं पत्रकारिता के, और कई चैनलों में संपादक, सुपर संपादक की भूमिका में रहे। और जो टचअप लगाने की बात जो आप बड़े बड़े पत्रकार जिनको कहते हैं, जो कैमरे पे दिखते हैं, चूंकि राम जी कैमरे पे नहीं दिखाई देते रहे हैं, कई ऐसे ऐसे बड़े बड़े संपादक जिन्हें आज आप देख रहे हैं, वो इनके कलम से उन्हें नौकरी भी मिली हुई है। तो ये इस बात का मैं गवाह हूँ। तो इसीलिए इस बात को तथ्यात्मक रूप से कहते हैं, कई संपादक जो है आपकी टीम में काम किए हुए हैं, आपके साथ काम किए हुए हैं, जो आज के डेट में बड़े बड़े तोपची बने हुए हैं, या फिर सामने आप देखते हैं उनके साथ ही संग हम लोगों ने अब लगभग ढाई दशक इस पेशे को दे दिया है राम जी। और एक पीड़ा हमारी तो रही ही है, और मेरा तो जब 2019 में जब मैं इस मेन स्ट्रीम MEDIA को छोड़ करके यहाँ आया था, तो मेरे व्यूअर्स जानते हैं कि मेरा मुहिम ही बेसिकली इन खैरात पर चलने वाले पत्रकारों के साथ रही है। इसीलिए मैं आपसे समझना चाहता हूँ, चूंकि आपने आ, मतलब कई सारे संपादक आपके साथ काम किए हुए हैं, आप चूंकि एक ऐसी जिम्मेदारी में रहे हैं एक चैनल में कि कई संपादक जो है आ, उनका आपने इंटरव्यू लिया हुआ है, ऐसे दौर में आपको लगता है कि जिस ढंग का जिस जिस जिसको आप इंटरनली जानते हैं, ये हम लोग कई बार जो स्क्रीन पे बड़े तोपची दिखते हैं, इसमें एक अभिसार ही दिखाई दे रहा है जो मतलब चिकना चुपड़ा चेहरा है, जो एक कैमरे का आदमी है, वरना जो असली असली खिलंदर है, जो जैसे वो पुरकायस्थ, प्रबीर पुरकायस्थ है, जिसको सात दिन की पुलिस कस्टडी हुई है। राम जी, मैंने सालों सुप्रीम कोर्ट कवर किया है, लोअर कोर्ट कवर किया, सात दिन की पुलिस कस्टडी के मायने होते हैं।
जी जी।
एक सो कॉल्ड पत्रकार को सात दिन पुलिस कस्टडी, ये बताता है कि मामला बहुत गंभीर है, जिसे ये लोग सिंपली अभिव्यक्ति की आज़ादी बता रहे हैं। आप इसे किस रूप में देखते हैं?
मैं मनीष जी यहाँ पे आपका ध्यान केंद्रित करना चाहता हूँ। मैं ज़रा अपने फ़ोन का इस्तेमाल कर लूँ आपकी आज्ञा से। ये मनीष जी अभी थोड़ी देर पहले, करीब करीब एक घंटे पहले, NewsClick जिस वेबसाइट की हम बात कर रहे हैं, जो MEDIA वेंचर है, सो कॉल्ड MEDIA वेंचर, जो पत्रकारिता के जो जो स्थापित मानदंड हैं उनको वो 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 चला रहा है और वो उस पत्रकारिता का पुरोधा संस्थान है, ऐसा वो दावा करते हैं। उनका इस पूरे के पूरा जो घटनाक्रम हुआ है कल, उस पर उनका उनका स्टेटमेंट जारी किया है उन्होंने। मैं स्टेटमेंट के पॉइंट बाय पॉइंट आपको बताता हूँ सर, पूरा स्टेटमेंट नहीं पढ़ूंगा, कुछ पॉइंट्स आपको बताता हूँ स्टेटमेंट के। और ये मैं उनके Twitter अकाउंट से ले रहा हूँ, ये मेरा इसमें कोई एक शब्द भी वो नहीं है। उन्होंने जो जी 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 स्टेटमेंट में NewsClick में वो कह रहे हैं कि साहब Newsclick is an independent news website.
बिल्कुल हम इसे स्क्रीन पे दिखा देंगे इसे।
वो मतलब इंडिपेंडेंट है, वो स्वतंत्र हैं। स्वतंत्र किससे हैं? वो स्वतंत्र मनीष जी, ये मेरा मत है, स्वतंत्र इस बात से हैं कि उन्हें इस देश, इस देश की जनता और पत्रकारिता से स्वतंत्र हैं। उससे उनका कोई सरोकार नहीं है, उनका खबर से कोई सरोकार नहीं है, उनका देश के दे, दे, देश की जनता के भले के लिए खबरें करने से कोई सरोकार नहीं है,
उसको भारत की संप्रभुता से कोई सरोकार नहीं है,
कोई सरोकार नहीं है। तो पहल उनका स्टेटमेंट की पहली लाइन ये कहती है कि इंडिपेंडेंट है, मान लिया हम इंडिपेंडेंट है, लेकिन कैसे हम इंडिपेंडेंट है ये हम बता रहे हैं दर्शकों को। वो कह रहे हैं our journalistic content is based on the highest standards of the profession. वो कह रहे हैं कि हम हाईएस्ट उच्च मानदंड इसको फॉलो करते हैं, इस प्रोफेशन को उच्च मानदंडों को, जस्ट उच्च मानदंडों को फॉलो करते हैं।
को फॉलो करते हैं।
वो एक वीडियो भी नहीं करने के हफ्ते में एक वीडियो नहीं करने के भी लाखों रुपए लेते हैं। ये उनका उच्च मानदंड है। उच्च मानदंड का मतलब उनका उच्च मानदेय है, वो उच्च मानदेय कमाते, काम नहीं करते हैं। आज ये चालीस लोगों के घर पर रेड हुई है, जैसे पूछताछ हुई है, उनका अगर अगर उनका ऑडिट करा लें फॉरेंसिक तो पता चलेगा कि उन्होंने NewsClick के लिए कुल मिला के टेक्स्ट और वीडियो मिला लें तो तीस दिन में दस स्टोरीज या वीडियोस भी नहीं किए होंगे, लेकिन उनकी तनख्वाहें आप देखिए।
बिल्कुल, मैं तो वीडियो को दिखा दूंगा अभी, जरा देख लीजिए अभिसार खुद क्या कह रहे हैं, वो सुन लीजिए अभिसार को।
छिहत्तर करोड़ खा गए।
NewsClick जो कंपनी है उसके साथ मैं 2018 के अंत से जुड़ा हुआ हूं और उनके साथ मुझे करीब साढ़े चार साल हो चुके हैं। क्या मैं NewsClick का एम्प्लॉई हूं? जी नहीं, मेरा कॉन्ट्रैक्ट साफ तौर पर कहता है कि मैं NewsClick का एम्प्लॉई नहीं हूं, मैं NewsClick का कंसल्टेंट हूं, कंट्रीब्यूटर हूं। इसका अर्थ क्या हुआ कि NewsClick के बोर्ड में कौन बैठता है, NewsClick क्या फैसला करता है, NewsClick की कहां से फंडिंग होती है, उसमें मेरी कोई भूमिका नहीं है। तो फिर यह झूठ क्यों फैलाया जा रही है भारतीय जनता पार्टी प्रायोजित MEDIA द्वारा कि NewsClick मेरा है?
मैं NewsClick में कंसल्टेंट हूं, कंट्रीब्यूटर हूं, तो तुम्हारा झूठ एक बार फिर पकड़ा जाता है कि मुझे शायद एक महीने में इतने रुपए मिलते हैं और मैं देश के खिलाफ बोलता हूं। सबसे पहली बात दोस्तों, मैं आपके सामने NewsClick के साथ जो मेरा कॉन्ट्रैक्ट है वो पेश करना चाहता हूं। आपके स्क्रीन पर दोस्तों, NewsClick से जो मुझे पैसा मिलता है उसके दो कंपोनेंट्स हैं। पहला कंपोनेंट यानी पहला हिस्सा, वो मुझे एक फिक्स्ड पैसा देते हैं जो है दो लाख चौंतीस हजार पर महीना, ठीक है, और ये कट कटा के मेरे पास दो लाख दस हजार आता है। और इसके अलावा यूट्यूब से जो कमाई NewsClick की होती है उसका एक अंश मुझे देते हैं। अब मैं आपको बतलाने वाला हूं दोस्तों कि पिछले एक साल में यानी कि 2022-2023 में मुझे कितने पैसे मिले। मुझे NewsClick से जो फिक्स कंपोनेंट मिल रहा था वो था दो लाख चौंतीस हजार और 12 महीने में यह हो जाता है अट्ठाईस लाख आठ हजार और इसमें ऐड हो जाता है यूट्यूब से NewsClick की जो कमाई होती है उसका एक अंश वो लोग मुझे देते हैं और वो है सात लाख रुपए, यानी कि अट्ठाईस लाख आठ हजार प्लस सात लाख, ये हो गया पैंतीस लाख आठ हजार, यानी कि करीब पैंतीस लाख। वो भी 2022-23 में, जब मैंने 2018 में NewsClick के साथ काम करना शुरू किया था दोस्तों, तो अपने स्क्रीन पर देखिए तो मुझे मिल रहे थे एक लाख अपने कार्यक्रम न्यूज चक्र के लिए जो हफ्ते में एक बार आता है, और बोल के लब आजाद हैं तेरे के लिए मुझे मिल रहे थे साठ हजार, यानी कि कुल मुझे एक लाख साठ हजार पर मंथ मिल रहा था। और उस वक्त NewsClick का यूट्यूब मोनेटाइज नहीं था, यानी कि यूट्यूब के जरिए NewsClick पैसा नहीं कमा रहा था। यानी कि 2018 से लेकर 2019 के अंत तक मुझे एक लाख साठ हजार रुपए NewsClick से मिल रहे थे।
अभिसार जो कह रहे हैं उससे साबित हो रहा है कि एक एक वीडियो के लिए उनको क्या क्या मिलता था। और बड़ी ठसक से अभिसार कह रहे हैं कि हमको तो कॉन्ट्रैक्ट था मेरा। आपने इतने दिन नौकरी की, आप भी कॉन्ट्रैक्ट पे थे, हम भी कॉन्ट्रैक्ट पे रहे। पत्रकारिता तो कॉन्ट्रैक्ट का पेशा ही हो गया है। तो ये ऑलरेडी यूट्यूब चला रहा है, इसे एक एक वीडियो के लिए इतना पैसा NewsClick क्यों दे रहा था? यही तो जांच एजेंसी जांच रही है।
कुछ उच्च मानदंड, ये ये उनके उच्च मानदंड है।
उच्च मानदंड।
ये उच्च मानदंड मानदंड देश का पत्रकार या हम जैसे लोग फॉलो नहीं कर सकते। तीसरी चीज मनीष जी, वो कह रहे हैं NewsClick does not publish any news or information at the behest of Chinese entity or authority directly or indirectly. ये कहते हैं ना सीधे ना पिछले दरवाजे से हम चाइनीज एजेंडा एजेंडा फॉलो नहीं करते। मनीष जी, मैं आपको ज़्यादा पीछे नहीं जाता हूँ। हालाँकि 2021 में NewsClick पर रेड हुई थी ईडी की, तब NewsClick का नाम सामने आया कि ये किस तरह से इन्होंने इन्होंने पैसा कैसे कमाया।
हम्म। बिल्कुल।
मनीष जी, दर्शकों को ये अगर दर्शक ये समझ जाएँ कि इन्होंने पैसा आ, फेरा से बचने के लिए, फॉरेन फंडिंग का जो कानून है उससे बचने के लिए इन्होंने क्या किया, इन्होंने एक्सपोर्ट कंटेंट का एक्सपोर्ट दिखाया। कंटेंट के एक्सपोर्ट के बदले में एक्सपोर्ट रेमिटेंस कराई और एक्सपोर्ट रेमिटेंस जैसे कि रेडीमेड के कपड़े बेच बेच रहे हो ये, ऐसे इन्होंने कंटेंट बेचा, कंटेंट एक्सपोर्ट की रेमिटेंस कराई और रेमिटेंस से इन्होंने करोड़ों रुपए अपने खाते बनाए और जिससे इन्होंने उच्च मानदंड स्थापित किए पत्रकारिता के इस देश में।
हम्म। करोड़ों पे खाते
संप्रभु पत्रकारिता, देश की संप्रभुता से समझौता करते हुए उन्होंने संप्रभु संप्रभु पत्रकारिता की नींव लगाई इस देश में। ठीक है मनीष जी, अब अब ये आ, आ, कह रहे हैं कि अब मैं इनके कुछ नमूने बताता हूँ, ज़्यादा पीछे नहीं जाऊँगा। जी ट्वेंटी हुआ, पूरी दुनिया में हिंदुस्तान का डंका बजा, हिंदुस्तान ने delhi डेकोरेशन हुआ, पूरा पूरी जो बाली में ना हो सका, जयशंकर ने कहा Bali is Bali, Delhi is Delhi, and he proved it.
hmm.
उसने अपने सेंटेंस को जो बोला उन्होंने कुछ ही घंटे बाद प्रूव कर दिया। चौ समिट के पहले ही दिन delhi डिक्लेरेशन आ गया और delhi डिक्लेरेशन में उन्होंने सिर्फ वॉर के बजाय पूरी दुनिया में आर्थिक विकास की बात पे जोर दिया गया, कैसे हम आर्थिक, और और ये साफ साफ कहा गया है कि ये ये जो मंच है ये आर्थिक विकास की संरचना करने के लिए है, ना कि दो देशों के बीच के विवादों को सुलझाने के लिए।
हम्म।
हमारे जो NewsClick के NewsClick के जो उच्च मानदंड स्थापित करने वाले जो सो कॉल्ड संप्रभु पत्रकारिता के लोग हैं, उन्होंने क्या किया मनीष जी, उनका मैं आपको पढ़ के सुनाता हूँ उन्होंने क्या रिपोर्टिंग की। Manish ji, one would expected the G twenty summit held in situation to take some initiatives in the matter of overcoming the economic crisis, as the G twenty meeting held soon after the collapse of the US housing bubble had done. In particular, some initiative with regard to the ex- uh, external uh, debt of the third world countries was expected in view of the in India's projecting its G twenty leadership as a favorable development for the cause of the global south and of some Indian official spokesperson signaling third world debt is a matter of discussion, but nothing of the sort has happened.
हम्म।
वो कह रहे हैं कि जो दावा कर रहे थे हिंदुस्तान के स्पोक्स पर्सन जी टी जो जी ट्वेंटी के, कि हम थर्ड वर्ल्ड के जो ग्लोबल साउथ के इकोनॉमिक इकोनॉमिक विकास के लिए काम करेंगे, उसके लिए कुछ नीतियाँ बनवाएंगे, उनका जो डेट है, उनके पास जो ऋण है, उनके पास जो कर्जा है, उस कर्जे के कर्जे को सेट ऑफ करने के लिए समाधान ढूंढेंगे। इस तरह कुछ किया ही नहीं, ये फालतू की बातें करते रहे। delhi डिक्लेरेशन कुछ था ही बेकार है। delhi, जबकि delhi डिक्लेरेशन कहता है कि delhi डिक्लेरेशन का मतलब ये था कि भैया दो देशों के विवाद में अपना समय मत व्यर्थ करिए, आप सिर्फ ये इस दुनिया का विकास कैसे होगा। अगर ग्लोबल साउथ का ना सोचा होता अगर, तो अफ्रीकन यूनियन कैसे हिस्सा बन गया होता, जी ट्वेंटी का परमानेंट मेंबर कैसे बन गया होता। वो मेहमान से, वो मेहमान के कोने में, मेहमानों के जो कोना बना था वो वहाँ से मोदी और जयशंकर उनको अफ्रीकन यूनियन के प्रेसिडेंट को और जी ट्वेंटी का बाकायदा जी ट्वेंटी वन बनाया उन्होंने, जी उसको उसका मेंबर बनाया।
मेंबर बना दिया।
ये सबसे बड़ी सफलता थी इसकी। अगर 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 ये काम अगर यहाँ जी ट्वेंटी में नहीं हुआ था तो जी इनको दिख ही नहीं रहा, इनको नहीं दिखा।
इनको देखिए, मतलब पूरा एजेंडा इनका भारत के छवि को खराब करने का रहा।
अब ये कह रहे हैं, ये कह रहे हैं कि साहब हम तो हम तो किसी से डायरेक्शन ही नहीं लेते।
डायरेक्शन नहीं लेते, पैसे नहीं लेते।
भैया कैसे नहीं लेते डायरेक्शन, ये क्या है? ये मैं मनीष जी अगर मैं अंदर गया तो बहुत सारी चीज़ें आपको मैं
मतलब ये इंडिकेशन हो रहा है कि जो चीनी फंडिंग का उद्देश्य, जो कोई कोई भी यदि बनिया पैसा देता है तो उसका कोई उद्देश्य होता है। तो आप इस चीज से साबित कर रहे हैं कि NewsClick पर जो आरोप है कि चीनी एजेंसी के इशारे पे भारत के खिलाफ काम कर रहे हैं, उनका यही काम था।
जी जी।
ये
जी ऐसा लगता है मनीष जी, कई बार NewsClick को जो पिछले दो तीन साल से फॉलो किया है उसको देख के, क्योंकि उससे पहले तो मुझे भी NewsClick के बारे में कोई बहुत आइडिया नहीं था, इतने बड़े बड़े संप्रभु लोग काम करते हैं उसमें मुझे भी नहीं पता था।
मुझे भी नहीं पता था।
हाँ, दो हज़ार इक्कीस में जब ईडी की रेट्स हुई तो मनीष जी को समझ आया NewsClick कोई बड़ी चीज़ है। और जब पता चला कि नौ करोड़ का दस करोड़ के रेमिटेंस हुए हैं, मतलब कंटेंट बेचने के लिए, मैंने कहा ये तो बड़ा तगड़ा धंधा है, इसको समझाया जा रहा, तो कुछ समझ में आने लगा ये क्या है। मनीष जी आप ये मान के चलिए कि ये जो इनका ये ग्लोबल टाइम्स को तो ज़्यादातर इंडियन फॉलो करते हैं, चाइना का सरकारी सरकारी MEDIA है, ऐसा लगता है कई बार जैसे ग्लोबल टाइम्स इनको इंस्ट्रक्शन भेज रहा है, ऐसा लगता है NewsClick को देख के जैसे ग्लोबल टाइम्स की स्टोरी पढ़ रहा हूँ मैं।
मतलब ये इतना खतरनाक काम देश के खिलाफ कर रहे हैं और पत्रकारिता की आड़ में। इंटरेस्टिंग ये है राम जी कि रवीश कुमार को देख रहा हूं, वो जो मैं जैसे सनसनीबाज कुछ लोगों को कहता हूं, ये बड़े जो संपादक जो खलियर हो चुके हुए हैं, ये सब मुहिम चला रहे हैं कि पत्रकारिता पर हमला है और अपने अपने यूट्यूब चैनल पे आठ आठ दस दस बड़े बड़े उस जमाने के वेणु पता नहीं कौन कौन पत्रकारों को ला करके ये साबित करना चाह रहे हैं कि सरकार अभिव्यक्ति की आज़ादी को दबाना चाहती है।
जी जी। जी जी। जी जी जी।
हम आज उसे किया है, रवीश कुमार को लग रहा है कल मुझे भी नहीं, अजीत अंजुम को लग रहा है मुझे भी ना गिरफ्तार कर लिया जाए। ये जो भय का माहौल बनाया जा रहा है सरकार के खिलाफ, और कमाल की बात है कि इसमें कूद गई है congress पार्टी। congress कह रही है कि अभिव्यक्ति, मतलब वो congress जो इमरजेंसी लाई थी वो इस तरह की बातें कर रही है।
मनीष जी, मैं एक किताब यहाँ पे मैं दर्शकों को दिखाना चाहता हूँ, पत्रकारिता का काला अध्याय। आप भूल जाइए किसने लिखी है, कि मैं उनके शो में ज़रूर बैठा हूँ, लेकिन मैं इनका फ़िलहाल इस किताब से कोई लेन देना नहीं है। ये किताब फ़िलहाल मैं इस किताब को ओन कर रहा हूँ, यानी किताब का मालिक इस समय मैं हूँ। तो मनीष जी ने लिखी है किताब, लेकिन आ, मैं इस किताब को आज इसलिए यहाँ प्रोड्यूस कर रहा हूँ, दर्शकों को इसलिए दिखाना चाहता हूँ, जो आप बात कर रहे हैं, ये पत्रकारिता का जो काला अध्याय है जो आपने कई सालों पहले लिखा था और इसका नया कॉपी अभी आया है, इसमें बहुत सारी ऐसी ऐसी एक एक कहानियाँ लिखी गई हैं। इसमें NewsClick जो है, ये न्यू ये NewsClick के जो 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 हाँ जो फाउंडर्स हैं उन उनके भी काले इनका इन चिट कच्चे चिट्ठे काले अध्याय इसमें समाहित हैं।
अंदर है।
तो मैं मनीष जी, आप जो कह रहे हैं कि ये सब लोग चाहे चाहे वो चाहे वो परंजय गुहा ठुकराता हो, चाहे वो वायर में कायस्था हो, चाहे चाहे वो एम के एम के वेणु हो, चाहे अभिसार अभिसार शर्मा हो, चाहे चाहे वो अपने वर्धन हो, वायर वाले सिद्धार्थ वरदराजन हो, या ये अरफा खानम शेरवानी हो, ये चाहे वो भाषा सिंह हो, ये जितने भी लोग हैं मनीष जी, ये पूरा की पूरा कुनबा एनडीए सरकार के या मोदी सरकार के आने से पहले सरकारी खर्चे पे जो इन्होंने ऐश काटा है, अगर आज तक उसके बारे में तो बात नहीं करते ये।
प्रवीर पुरकायस्था हो, अभिसार शर्मा हो, सिद्धार्थ वरदराजन।
जो राज्यसभा टीवी नाम का एक जो खोला गया था, जिसके congress के आज के जो नेता हैं गुरदीप सप्पल, जो जो congress के अध्यक्ष खड़गे के सलाहकार भी हैं और पार्टी के प्रवक्ता भी आज के तारीख में,
हम्म, प्रवक्ता भी राज्यसभा के हेड हुआ करते थे, सीईओ हुआ करते थे।
वो राज्यसभा के सीईओ हुआ करते थे और जिनके पास राज्यसभा चैनल एक MEDIA संस्थान का सीईओ होने की कोई उनके पास क्वालिफिकेशन नहीं थी। वो एक सिंपल एक इंजीनियर की डिग्री करने वाले आदमी थे और उनको पत्रकार से कोई लेना नहीं था।
मतलब कितना बड़ा क्राइम है, उसको पत्रकारिता से कोई लेना देना नहीं और पत्रकारों का बॉस बना हुआ था।
और, और यही सारे पत्रकार जिनके नाम हम ले रहे हैं, वो जो NewsClick में जिनसे जिनसे अभी कल कल जिनसे पूछताछ हुई है, ये वो सारे के सारे लोग राज्यसभा टीवी के पैसे पर पलते थे, यानी हमारे और आपके देश की जनता के पैसे पर पलते, करोड़ों करोड़ रुपए हर साल इन लोगों पर लुटाए गए हैं लुटाए गए हैं। ये इनको इनको आप सोचिए कि मिस्टर राजदान जो निधि राजदान के पिता हैं और पीटीआई के एडिटर रहे हैं, चाहे सिद्धार्थ वरदराजन हो, चाहे चाहे अपने आ, ये आपके परंजय गुहा ठुकराता हो, चाहे अरफा खानम शेख, इनको कैसे शोज मिले? सालों साल, सात आठ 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 साल तक ये शो करते रहे वहाँ पे, एक एक दो दो शो करते रहे।
देखिए राम जी जो कह रहे हैं बहुत गंभीरता समझिएगा। बहुत राम जी कह रहे हैं कि ये जो शो मिलता था वो भी NewsClick के तरह की तरह का ये खेल था कि एक आदमी सप्पल आप मैं शप्पल का चेहरा जरा देख लीजिए। ये शप्पल जो है वो राज्यसभा चैनल का हेड हुआ करता था, आज congress पार्टी में एडवाइजर है, वो प्रवक्ता भी है।
एडवाइजर एडवाइजर प्रवक्ता भी है,
और जब हामिद अंसारी राज्यसभा के अध्यक्ष थे, उपराष्ट्रपति थे, तो इसको पूरी जिम्मेदारी और ये पूरा आरफा खानम, ये पूरा जो है, ये urmilesh यादव जो अपने याद में यादव लिखता नहीं है, ये urmilesh यादव कह रहा है मैं तो राज्यसभा टीवी का एडिटर था।
राष्ट्रपति थे, पूरी जिम्मेदारी।
किस लिए थे, किस बिहाफ पर थे? और इसीलिए चूंकि राम जी ने उठाया कि NewsClick की बात तो इस, इसमें नहीं की गई है, लेकिन जिन जिन लोगों ने ये, चाहे urmilesh यादव हो, चाहे वो तमाम वो लोग हो, उन सब के जिक्र है इसमें। और ये NewsClick का जो मामला अभी आप ये सामने आया, जो राम जी बहुत अच्छी बात उठा करके ले आए कि राज्यसभा में इन सबको प्रोजेक्ट मिला हुआ था और इसका जिक्र इस किताब में है। मुझे कई बार लगता है कि मतलब लगभग 250 पेज में 240 पेज है इसकी, और 240-42 पेज में हर वो मुद्दा, तिस्ता सी तलवार का खेल, सब कुछ उठाया गया उसमें। इसीलिए मुझे लगता है कि ये जो राम जी हैं, मैंने भी कल पोस्ट एक लिखा था कि इस किताब को लिखना सार्थक हो गया।
जी।
जब इन लोगों के ऊपर छापेमारी हुई ना, तो लगा कि इस किताब को लिखना सार्थक हो गया। और ये आप तो मतलब बहुत पुराने मित्र हैं, आप तो दर्द का रिश्ता आपके साथ भी है मेरा, कि उस बुरे दौर में मैंने किताब लिखा है जब मैं खाली चल रहा था, नौकरी नहीं थी, बड़ा चैलेंज लिया कि नौकरी नहीं करूंगा, और इसीलिए मैं कहता ना दिन रात लग करके इस किताब को लिखा गया है। आपको क्या लगता है कि कुछ इसके इम्पैक्ट पड़ेंगे, लोगों के अंदर एक मैसेज जा पाएगा कि ये जो आवरण उठा हुए है पत्रकारिता का, ये लोग आवरण उठ करके, मतलब जो आपने मुझे मेरे ध्यान में ही नहीं गया, जो आपने बड़ा बढ़िया विश्लेषण इसका कर दिया कि राज्यसभा टीवी भारत सरकार का प्रोजेक्ट। मैं लोकसभा टीवी पे जाता था एक प्रोग्राम के लिए गेस्ट के रूप में चार हजार रुपये मिलते थे, उतना कोई नहीं देता था, सिर्फ राज्यसभा पांच हजार देता था। ये जितने निजी चैनल्स हैं उसमें आप लोग जो पत्रकार जाते हैं, दस पत्र में गए उसमें एक दो में पैसा मिलता है, ये शिकायत होती है।
जी।
लेकिन राज्यसभा सबसे ज्यादा पे करता था, सबसे ज्यादा पे करता था। और इस पूरे राज्यसभा में इन्हीं लोगों का था कि किसी दूसरे आदमी को काम मिलेगा ही नहीं, आप वहां कोई शो आपको कर ही नहीं सकते आप तो। और ये तो एक एक प्रोग्राम में आने के लिए एक एक दिन में चार चार प्रोग्राम आपको मिल गए, तो आपको नौकरी करने की जरूरत ही नहीं थी।
क्लिकबाज है ना, ये क्लिकबाज, ये जो क्लिकबाज जो कल जिनसे इन्वेस्टिगेशन हुआ है, इनसे पूछ सवाल पूछे गए हैं, इन्हीं क्लिकबाजों ने, मैं यही मनीषी कर रहा हूँ, तब तो इन्होंने सवाल नहीं उठाया जब देश की जनता का टैक्स का पैसा ये लूट रहे थे। जब लूट रहे थे, मैं बड़े कॉन्शियसली शब्द इसका इस्तेमाल कर रहा हूँ, पर्टिकुलर, हाँ, हाँ, आठ दस लोग लूट रहे थे पैसा।
नहीं, पर्टिकुलरली चार पांच वही आठ दस लोग, मतलब ऐसा नहीं कि ठीक है पत्रकारों को मिलता, देश में तो बहुत सारे पत्रकार हैं ना, यही चार पांच छह पत्रकार थे जिसको राज्यसभा में क्लिकबाजी करने का मौका मिलता था। और इसीलिए मैं कह रहा हूं कि अभिसार शर्मा अपनी पोल खुद खोल रहा है। मुझे लगता है कि अभिसार का वो वीडियो देख करके, जब निशिकांत दुबे जी ने संसद में इसका नाम लिया था अभिसार का, तो इसने एक वीडियो बनाया था, उसका क्लिप जो है मुझे लगता है छोटा सा हिस्सा जो देख लेते हैं।
जी जी।
सबसे पहली बात दोस्तों, मैं आपके सामने NewsClick के साथ जो मेरा कॉन्ट्रैक्ट है वो पेश करना चाहता हूं। आपके स्क्रीन पर दोस्तों Newsclick से जो मुझे पैसा मिलता है उसके दो कंपोनेंट्स हैं। पहला कंपोनेंट यानी पहला हिस्सा, वो मुझे एक फिक्स्ड पैसा देते हैं जो है दो लाख चौंतीस हजार पर महीना, ठीक है। और ये कट कटा के मेरे पास दो लाख दस हजार आता है। और इसके अलावा यूट्यूब से जो कमाई Newsclick की होती है उसका एक अंश मुझे देते हैं। अब मैं आपको बतलाने वाला हूं दोस्तों कि पिछले एक साल में यानी कि 2022-2023 में मुझे कितने पैसे मिले। मुझे Newsclick से जो फिक्स कंपोनेंट मिल रहा था वो था दो लाख चौंतीस हजार और 12 महीने में यह हो जाता है अट्ठाईस लाख आठ हजार और इसमें ऐड हो जाता है यूट्यूब से Newsclick की जो कमाई होती है उसका एक अंश वो लोग मुझे देते हैं और वो है सात लाख रुपए, यानी कि अट्ठाईस लाख आठ हजार प्लस सात लाख, ये हो गया पैंतीस लाख आठ हजार।
इस क्लिप के माध्यम से राम जी, इस क्लिप के माध्यम से साबित होता है कि वो कह रहा है कि दो लाख रुपए मुझे एक एपिसोड के या फिर सप्ताह में एक एपिसोड ये करता था, उसको दो ढाई लाख रुपए मिलते थे। मतलब एक वीडियो में कितना कमा लेता होगा यूट्यूब से कि वो ढाई लाख रुपए सिर्फ इसी को दे देता था।
इसीलिए मनीष जी, क्योंकि जब जी ट्वेंटी में ये समझौता हुआ कि, कि जो चाइना, चाइना जो brick and brick and belt जो रोड बना रहा है चाइना, जो रोड बना रहा है, जो पूरा पूरा प्रोजेक्ट, इसके जब Newsclick ने स्टोरी की कि हिंदुस्तान की जो सरकार है वो हिंदुस्तान के खिलाफ काम कर रही है और हिंदुस्तान के जो इकोनॉमिक, जो इकोनॉमिक हिंदुस्तान का जो इकोनॉमिक विकास है, आर्थिक विकास है, उस आर्थिक विकास में इससे बहुत बड़ा योगदान मिल सकता है। ये, ये इस, इस, ब्रिक, ये इस, इस चाइना के इस प्रोजेक्ट में शामिल, इस इंफ्रा प्रोजेक्ट में शामिल होने से, और ये हिंदुस्तान सरकार गलती कर रही है। लेकिन जब सरकार ने एक मास्टर स्ट्रोक खेला कि, कि इंडिया, मिडिल ईस्ट और यूरोप के बीच में, यूरोप के बीच में इकोनॉमिक कॉरिडोर बनेगा, एक इंफ्रास्ट्रक्चर कॉरिडोर बनेगा, रेल कॉरिडोर बनेगा, तो उस कॉरिडोर का जब समझौता हुआ, जब पूरी दुनिया देखते रह गई, चा, चाइना देखता रह गया, सब कुछ देखते रह गए, तो यही Newsclick लिखता है, उसके खिलाफ स्टोरी करता है। वही Newsclick जो हमको कह रहा है, देश की जनता को कह रहा है कि ये सरकार गलती कर रही है, ये उस चाइना के इंफ्रास्ट्रक्चर जो रोड प्रोजेक्ट में शामिल नहीं हो रही है। और जब उससे बड़ा काम करती है सरकार, जब यूरोप के, यूरोपियन यूनियन के साथ मिलके और मिडिल ईस्ट के साथ मिलके एक रेल कॉरिडोर बनाने की बात होती है, तो वहाँ पे ये यही Newsclick लिखता है, एक क्लिकबाज लिखते हैं कि ये इससे कुछ होने जाने वाला नहीं है, स्टंट है।
तो ये मतलब सरकमस्टांशियल एविडेंस साबित कर रहा है कि ये लोग चीन के फंड, फंडिंग पे काम कर रहे थे और ये जो तमाम एक पैसा जैसे अड़तीस लाख रुपए, अड़तालीस लाख रुपए दिखाया जा रहा है कि ये पैसा आया, ये पैसा खंड खंड में क्लिक, हर क्लिक के लिए इन लोगों को मिलता चला गया।
जी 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 क्लिक, इसे हम कह रहे हैं क्लिकबाज। अब ये क्लिकबाज जो हैं घेरे में आ गए हैं।
अब ये क्लिकबाज ईडी के घेरे में भी हैं, ईडी के घेरे में पूरा संस्थान है, इनका पूरा के पूरा जो रेमिटेंस इन्होंने जो कंटेंट बेच के रेमिटेंस लाए हैं, जो अपने अकाउंट में पैसा लाए हैं, उसकी जांच ईडी कर रहा है और स्पेशल सेल इनकी नीयत की जांच कर रहे हैं कि इन्होंने देश की संप्रदा संप्रभुता के खिलाफ जो काम किया है, जो चीन से इंस्ट्रक्शन लेके जिन्होंने जो नेवल सिंघम है, जो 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 कम्युनिस्ट पार्टी ऑफ चाइना का दोस्त है, जो जो स्मोकलेस वॉर का जो कंसेप्ट है, जो चाइना का चाइना का जो प्रोपेगेंडा है, उस प्रोपेगेंडा को उसने पूरी दुनिया में प्रोपेगेट करने में चाइना की मदद की है, सीसीपी की, कम्युनिस्ट पार्टी ऑफ चाइना की मदद की है, उस नेवल सिंघम के पैसे से आपको पता है चल रहा है। और आज ये नेवल सिंघम से इंस्ट्रक्शन ले रहे हैं। हालांकि उन्होंने अपने स्टेटमेंट में लिखा है, मैं आगे पढ़ता कि हम नेवल नेवल सिंघम नाम के व्यक्ति से कोई इंस्ट्रक्शन नहीं लेते हैं, लेकिन अगर नहीं, मनीष जी, ईडी के पास और दिल्ली पुलिस की स्पेशल सेल के पास वो सारे ईमेल मौजूद हैं, जिन ईमेल में सिंघम के साथ इनका कम्युनिकेशन है कि कैसे, और इनका ही नहीं, ये जो कम्युनिस्ट पार्टी के लोग हैं, नेता हैं हमारे प्रकाश कारत साहब और सीताराम येचुरी जैसे लोग जो बड़े बड़े नेता हैं इस देश के, जो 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 इंडिया अलायंस के भी बड़े बड़े नेता बन गए हैं बन गए हैं अब, तो उन उन लोगों के और सिंघम के बीच की बातचीत भी उजागर हो गई है।
कोई इंस्ट्रक्शन नहीं लेते। ईमेल मौजूद
किस तरह से गलवान के बाद चाइना की जो फजीयत हो रही थी इंडियन MEDIA में, चाइना की इमेज का मेकओवर करने के लिए किस तरह से स्टोरी की जाए, क्या क्या किया जाए, वो नेवल सिंघम और प्रकाश कारत के बीच में वो ईमेल का जो एक्सचेंज होते वो भी सामने आ गए हैं। कैसे चाइना की इज्जत को बचाया जाए, देश की इज्जत नहीं, देश ने अपने जवान खो दिए वहाँ पे, देश गलवान में गलवान में, लेकिन ये चाइना की इज्जत के लिए लड़ रहे थे प्रकाश कारत और नेवल सिंघम, और किसके साथ? क्लिकबाजों के साथ लड़ रहे
क्लिकबाजों के साथ। ये क्लिकबाज जो है कुछ सात आठ घंटे तक दिल्ली पुलिस ने इनकी सेवादारी की, इनका पूरा मोबाइल छीन लिया, लैपटॉप छीन लिया है। और ये जब शाम को लौटे तो कूद रहे हैं कि मैं छोड़ दिया गया हमें। राम जी, इसी ढंग से मनीष सिसोदिया भी कूद रहे थे जब उनको गिरफ्तार नहीं किया गया था, जब तक cbi आती थी चली जाती थी। आपको नवाब मलिक याद होगा किस कदर से कूदते थे। जिस ढंग से सात दिन की पुलिस कस्टडी हुई है प्रबीर पुरकायस्थ की और उनके एचआर हेड की, मुझे तो साफ लग रहा है कि इन लोगों पे अभी पहाड़ टूटने वाला है और इन लोगों का जो सच सामने आएगा उससे देश भौचक रह जाएगा कि पत्रकारिता की आड़ में क्या कर रहे थे और जो कुछ ये कर रहे थे उसका काला चिट्ठा तो इसमें मैंने पूरा लिखा हुआ है।
जी हम्म। जी जी। इसमें पहले से वो, इसीलिए मैंने कहा कि आपकी बिना, आप ये किताब को मैंने इस समय इसके, इसका मालिकाना मैंने ले लिया, और मैं दर्शकों को आज इस शो के माध्यम से कहना चाहता हूँ कि अब बहुत ज़्यादा समय नहीं, हम जल्दी जल्दी मनीष जी के साथ इसी पत्रकारिता के काले अध्याय से मैं जितनी भी चीज़ें उन्होंने उजागर की हैं उस पर उस पर खुद मैं मनीष जी के साथ एक एक परिचर्चा करूंगा। जल्दी ही हम वो परिचर्चा लेके आएंगे और ये लिखा है जो उन्होंने, इससे भी आगे जो उन्होंने देखा और समझा है आपको आपको खुलासा करेंगे आप, आपके सामने बहुत जल्दी हम एक
बिल्कुल, चूंकि राम जी ने इसको पढ़ा है और इसीलिए मैं कह रहा हूं कि ये चीजें इस किताब, ये एक दस्तावेजी किताब मैं इसीलिए कह रहा था क्योंकि राम जी बड़े जिम्मेवारी के रूप में पत्रकारिता में रहे हैं, इसीलिए इन सब चीज़ों को और ज़्यादा इस प्रकरण के बाद और समझा जा सकता है। इसीलिए इन्होंने सीधे मुझे भी काटा और कहा कि आपने पत्रकार इन सबको कैसे कह दिया, ये खुद को पत्रकार कह रहे हैं। और आज जो एक समय बड़े बड़े तोपची पत्रकार थे, जिस जिन चैनलों का उद्घाटन राम जी राष्ट्रपति भवन में होता था, जिस चैनल में बैठ करके मनमोहन सिंह सरकार के मंत्री तय किए जाते थे, आप तो जिम्मेदारी में रहे हुए हैं। हम लोग क्राइम रिपोर्टिंग में देखते थे कई जो बड़े बड़े सीनियर जर्नलिस्ट पत्रकार होते थे क्राइम के, वो डीसीपी के पास बैठते थे तो कमिश्नर की बात करते थे, एसएचओ के पास बैठते थे तो डीसीपी की बात करते थे और सिपाहियों के ट्रांसफर पोस्टिंग में कमाई करते थे। बहुत सारे ऐसे लोग थे। ये छोटे क्राइम रिपोर्टर की बात है, जो बड़े बड़े तोपची थे, जो जेम्स राय के चेले थे, राडिया टेप में सब खुल गया कि सरकार के मंत्री तय करते थे। आज स्थिति है कि मोदी सरकार में बड़े बड़े संपादकों को भनक तक नहीं लगती, तब पता चलता है जब राष्ट्रपति महोदय राष्ट्रपति महोदया जब शपथ दिला रहे होते तब उन्हें पता चलता कि मोदी मंत्रिमंडल में कौन कौन शामिल हो गया। पहले तो ये तय करते थे और ये कहते हैं कि गोदी MEDIA, जो सालों गोदी में रहे उनने गोदी MEDIA का प्रपंच रचा। तो मुझे लगता है कि इस तमाम चीज़ों से एक सच सामने आएगा। इस देश को जानना चाहिए कि पत्रकारिता की आड़ में ये सब भारत की संप्रभुता के खिलाफ क्या षड्यंत्र कर रहे थे और उम्मीद की जानी चाहिए कि अदालत इन सबको कठोरतम सजा देगी भारत की संप्रभुता के खिलाफ षड्यंत्र करने के लिए। बहुत धन्यवाद राम जी।
नमस्कार। उन्हें छिहत्तर करोड़ का हिसाब देना है मनीष जी इनको। नमस्कार।
नमस्कार, बहुत बहुत धन्यवाद। वंदे मातरम, जय हिंद।